धार जिले के तिरला थाना अंतरगत इंडॉर एहमदाबाद मार्क पर सूमवार की रात्री को लोहे के सरिये से भरी आई सर के चालक वो क्लीनर को गोली मार कर धायर कर आग टन लोहे का सरिया लूट कर बदमाश फरार हो गए इसमें से एक मुख्य आरोपी को पकरने में पुलिस को बड़ी सफलता मिली वही दो टन सरिया भी बरामत किया आरोपी को न्यायाले में पेश कर पुलिस रिमांग स्विक्रित करवाया जाएगा वहीं अन्ने आरोपियों को पकरने के लिए टीम लगाई गई जल्द हे पुलस अन आरोपियों को भी गिरफतार कर बाकी का सर्या जब्त करेगी यह लूट फिल्मी स्टाइल में आरोपियों के द्वारा की गई थी आरोपियों द्वाई पर सवार होकर आये थे और उन्होंने आईसल वाहन को हाथ दे कर रोका उक्तिसर्या पीथम पूर फैक्टरी से मीख नगर की ओर जा रहा था ट्रक चालक ने वाहन को साइड में खरा किया था कि बदमाशों ने पहले वाहन की चाबी निकाली एवं चालक को नीचे उतार कर उसे मोबाईल वर नगदी भी चीन लिये एवं उस पर देसी कटे से गोली मारी थी जो कि उसके दाहिने हाथ में लगी वहीं क्लीनर पर भी फायल किया क्लीनर की जांक पर गोली आरपार हो गई दोनों घायल हो गए बदमाश चरा धमका कर वहां से वाहन सहित उन्हें लेकर चले गए बदमाशों ने क्लीनर को अपनी बाईट पर बिठा लिया और वहां से ग्राम बिल्दा से पहले एक प्रतिक्षाले के सामने वाहन को रुखवाया एवं ड्राइवर वक्लीनर को उतार कर दो बदमाश गारी लेकर जंगर की ओर निकल पड़े वहीं दो बदमाश उन्हें के पास रुके रहे सुबह चार बजे ट्रक को खाली कर इन्हें चाबी देकर फरार हो गए घालो को सूशना पर पुलस प्रातमिक स्वास्त केंद्रों लेकर पूची वह तरला थाने पर फ्रकरंद दर्ज किया गया इसमें लगवाग दो टन सरीया जोरे से बरामत किया गया है जो कि लुटा हुआ माल था उसका आज इसके माननी न्याले में प्रेश करके उसका प्यार लिया जा रहा है और बाकी का माल और आरूप्यों किया जा रही है कितने आरूपी अभी तक पुल पाच आरूपी चिन्नित हुए ते इसमें से गिर्फतार हो चुका है बचे चार है संतोस सुलील राजू और हीरू जिनने जल्दी गिर्फतार के लिया जाए कि हमारी टीम लगाते है इसमें काम कर रहे है आप पन हम आपकर देवेंदर दुर्वें नादर पुलिसे दिक्चरदान